नवाज बै, तीन रोटियां, एक सब्जी और एक अपचाई मेरे खाते में लिखे. ठीक है, मैं लिख लेता हूँ. तमने लिखे नहीं? क्या? उस मंदे के पैसे? लिख लूगा, समझो दिल पर लिख लिए. पैसे थोड़ी चलता है, बाद में भूल जाओगे लिख लो. मेरे दोस्त मुझे उसके पैसे लिखने ही नहीं. क्यों? समझाता हूँ. उस साथ वाली फैक्टरी में मजदूर है. अच्छा बताओ, उसके कितली सेलरी होगी? है कुई 20 से 25 अजार. ठीक है रहे हो तुम. इतने पैसों से इस महगाई के दोर में घर चल सकता है. मश्किल है मगर. अगर मगर कुछ नहीं, नहीं चल सकता. ऐसे वे वो खाना कहां से खाएगा? और मुझे ये भी पता है, कि बहुत से मजदूर हिसाब किताब कि ये बगएर जले जाते हैं. और पैसे भी नहीं देते. फिर भी तुम उनका खाता नहीं बनाते. मेरे दोस्त, इसने देने हैं, वो दे जाएगा. और जो नहीं दे सकता, उना दे. पैपिये. बाई, खाना मिलेगा? हाँ, बाई, ओटल खाने के लिए बनाया है. असल में मेरे पास पैसे नहीं है. बिकारी हो? नहीं जानाब, वह इसके मतले में कोई भी काम कर दोगा. आप जाए खाना खाले हैं. बाई, इनको खाना खिला दो, जो भी इनका खाने का दिल करे. आप जाए. शुक्रिया. इस तरह कारोबार करोगे तो कमाओगे क्या? इसी तरह ही कारोबार किया है. तभी तो आज इस घोटल का मालक बनाओ. मैं समझा नहीं. बताता हो जुन्दर. यूँकर जब तक बताओगा नहीं, तुम छोड़ोगे नहीं. जी जनाब, बताएं, क्या काम करना होगा? अब, नहीं, कोई काम नहीं. आप जाएं. यहिंग, ऐसे तो अच्छा नहीं लगता. मुझे अच्छा लगता है. बलके आएंदा भी कभी भूक लगे, तो बिला जिज़ख चले आना. अब जाएंग. बहुत छुकर है आपका. बहुत ही सखी नहीं हूँ. मुझे नहीं लगता कोई मुनाफ़ा कमाते हो गे तो. तुम्हें याद है, पहले मेरा काम चोटा सा था. सिर्फ एक चाय का ठीया था. हाँ, याद है. मैं एक दिन बहुत परिशान था. या अल्ला, मैं बहुत परिशान हूँ. काम बनने की बजाए घाटे में जा रहा है. मेरी मदद फर्मा. या किसी ऐसे सख्स को भेज़ जो मेरे कारोबार में मेरी मदद करे. मेरी मदद फर्मा. फकीर को खाना खिला दे, या ला तुझे और देगा. जाओ बाबा, माफ करो. मैं पहले ही बहुत परिशान हूँ. मैं खुद घरीब हूँ, तुम्हें क्या दोँगा? जाओ. देखो, अगर चाते हो के तुम्हारा कारोबार बड़े, तो अल्ला के साथ कारोबार कर ले. अल्ला के साथ कारोबार? मगर कैसे? बूके को खाना किला कर, तुम उसकी राव में एक गुना दोगे, वो तुम्हें सत्तर गुना देगा. उस दिन से मैंने अल्ला के साथ कारोबार कर लिया, और फिर दिन दुगनी और राज चुगनी तरक्की करता गया, और आज एक होटल, एक पलाजा, और दो कनाल के घर का मालिक हूँ. ठीक याते हो तुम, अल्ला के हाँ से मुनाफ़ा बहुत ज़्यादा मिलता है, सत्तर गुना देता है अल्ला, उस दिन के बाद मैंने कमजोर और गरीब इनसान को खाना खिलाते हुए कभी नहीं सोचा, दिन में चाहें इतने मर्दी आ जाएं, क्योंके मुझे इन ही की वज द्जबान हो जाएगा, भूगके को खाना खिलाना है